नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। भारत सरकार ने फैसला किया है कि इस साल 30 अप्रैल एक सामान्य रविवार नहीं होगा। ऐसे भी अक्टूबर 2014 से हर महीने की आखिरी रविवार को सरकार ने हमेशा महत्वपूर्ण माना है। कारण सिंपल था, ये वह दिन था जिसे उस तारीख के रूप में चुना गया था जिस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनके रेडियो टॉक शो मन की बात उसका प्रसारण किया जाता था। इस साल 30 अप्रैल लेकिन पिछले संडे से ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दिन मन की बात का हंड्रेड एपिसोड या फिर सौवां पूरे हो जाएंगे। आप तो जानते हैं, प्रधानमंत्री से जुड़े हुए किसी भी कार्यक्रम या अनुष्ठान उसको बहुत ही धूमधाम से आयोजित किया जाता है। पीएम से जुड़ा हर समारोह या कार्यक्रम हमेशा मल्टीफोनिक पब्लिसिटी कैंपेन का हिस्सा होता है। सिग्निफिकेंटली सरकार ने देश भर के सभी कम्युनिटी रेडियो स्टेशंस को मन की बात का हंड्रेड एपिसोड का सीधा प्रसारण करने का निर्देश दिया है। शेड्यूल के अनुसार एपिसोड प्रसारित करने के अलावा सरकार इस अवसर पर जश्न मनाने के लिए दिन भर का कन्वेंशन आयोजित कर रही है। 50% चांदी का 100 रुपए का एक सिक्का भी जारी किया जाएगा, क्योंकि इस सरकार में मात्र प्रधानमंत्री को प्रधानता दी जाती है और किसी को नहीं। इस समारोह में सिक्के उसकी भी औपचारिक रिलीज प्रधानमंत्री करेंगे। इस इवेंट को सरकार रूटीन ब्रॉडकास्ट के तौर पर ना मानकर इसे लगभग कोरोनेशन सेरेमनी के तौर पर माउंट कर रही है। शतक का जश्न मनाना समझ में आता है अगर वह विभिन्न बाधाओं के खिलाफ होता है। मोदी जी के रास्ते में क्या बाधाएं थी? कुछ नहीं। ये उनका निर्णय था और उन्हीं की सरकार, उसी का सारा किया गया। आलोचना को फ्रस्ट्रेटेड पीपल की टिप्पणियों कहकर डिसमिस कर दिया गया। वैसे अक्टूबर 2014 में मन की बात किस उद्देश्य से शुरू की गई थी, इसके पीछे क्या पर्पस था, टॉक शो के लिए रेडियो का माध्यम के रूप में क्यों चुना गया और टीवी को नहीं?
मन की बात कितनी सफल रही है अब तक? तो चलिए सबसे पहले आखिरी सवाल से शुरुआत करते हैं, क्योंकि सरकार ने कार्यक्रम की सफलता साबित करने के लिए कुछ सुविधाजनक आंकड़े या डेटा पेश किए हैं। इसी कारण हम यहीं से शुरू करते हैं। एक रिपोर्ट को साइट करते हुए सरकार ने दावा किया है हिंदुस्तान के 96 परसेंट लोग इस कार्यक्रम के बारे में जानते हैं। 100 करोड़ से ज्यादा लोग ने मन की बात को एटलीस्ट एक एपिसोड उसको सुना है। ऐसा क्यों है? सारे टीवी चैनल और आकाशवाणी स्टेशन तो यही ब्रॉडकास्ट करते हैं। कोशिश तो रही उसी तरह से लोगों को glued to radio and television sets किया जाए, जैसे लेट 1980s में रामायण सीरियल के समय किया जाता था। लेकिन इसका कोई डेटा नहीं है कि इन 100 करोड़ लोगों की जो बात की जिन्होंने एक एपिसोड कम से कम सुना है, उनमें से कितनों ने कितने मिनट एक एपिसोड को सुना है, पूरा सुना, आधा, एक चौथाई या सिर्फ दो चार वाक्य सुनकर सर्व करके दूसरे में ट्यून इन कर लिए।
मेरे प्यारे देशवासियो, मन की बात में आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है।
हमें मन की बात के व्यूअरशिप रिलेटेड एक नई रिपोर्ट के बारे में पता चला। यह रिपोर्ट सीएसडीएस ने ड्यू रिसर्च और सर्वे के बाद तैयार की। इसके अनुसार पाँच में से तीन भारतीयों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात कार्यक्रम को कभी नहीं सुना। मन की बात एक साथ कई उद्देश्यों को ध्यान में रखकर शुरू की गई थी। पहला ऑब्जेक्टिव मोदी के सॉफ्टर साइड को प्रोजेक्ट करना था। ये जानते हुए कि प्रधानमंत्री पॉलिटिकल रेटोरिक के लिए जाने जाते हैं, रेडियो कार्यक्रम ये दिखाने के लिए था कि वे भी इंसान हैं और लोगों से एक ह्यूमन अंदाज में बात कर सकते हैं। संघ परिवार और भाजपा की डिविसिव राजनीति को काउंटर बैलेंस करने के लिए मोदी जी का मानवीय चेहरा दिखाना जरूरी था। मन की बात शुरू होने के कुछ ही महीनों के अंदर रिलीजियस माइनॉरिटीज, खास तौर से मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस पर हमले होने लगे थे। मन की बात का दूसरा ऑब्जेक्टिव है, ऊपरी तौर पर बातें तो नॉन पॉलिटिकल दिखती हैं, लेकिन डीपली पोलेमिकल होते हैं इनके आर्गुमेंट्स।
इस तरह से राजनीति को कैमोफ्लेज किया जाता है। पहले एपिसोड से ही उन्होंने अपने आप को गांधी और विवेकानंद के लेगेटी के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया। साधारण आइडियाज लगते थे, खादी, स्वच्छता, जेंडर पैरिटी, इस पर बात करते थे। शुरुआती एपिसोड्स में इसे समझा नहीं जा सका लोगों द्वारा, लेकिन स्टार्ट से ही मन की बात एक बड़े पैमाने पर प्रचार मशीनरी का एक छोटा सा एलिमेंट था। इसने मोदी कल्ट के, जो अब इतना स्पष्ट है, क्रिएशन में बहुत योगदान दिया है। अंतर्राष्ट्रीय समानताएं भी थी। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट एकमात्र अमेरिकी राष्ट्रपति जो लगातार चार बार चुने गए, मार्च 1933 से जून 1945 तक उनकी मृत्यु तक प्रेसिडेंट बने रहे थे। अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने नियमित रूप से अमेरिकी लोगों को रेडियो पर संबोधित किया और इन प्रोग्राम्स का नाम फायरसाइड चैट्स रखा गया था। रूजवेल्ट की तरह मोदी ने भी मेन स्ट्रीम मीडिया को दरकिनार या फिर साइडलाइन करते हुए लोगों को डायरेक्टली संबोधित करने के लिए मन की बात की कॉन्सेप्चुअलाइजेशन की। ये मीडिया के उन सेक्शंस को डीलेजिटिमाइज करने की रणनीति का हिस्सा था जो ऑफिशियल लाइन टो नहीं कर रहे थे। नौ साल और सौ एपिसोड्स के बाद ये स्पष्ट है कि मन की बात प्रचार का एक रूप है। साथ ही ये मोदी कल्ट को बढ़ावा देने का एक डिवाइस है। लेकिन कुछ सवाल, क्या मोदी ने पब्लिक ब्रॉडकास्टर की व्यूअरशिप और क्रेडिबिलिटी बढ़ाई है? जवाब है एक जोरदार नहीं। शुरुआत से ही लोगों को एनकरेज किया गया कि वो इनपुट्स भेजें उन पॉइंट्स के बारे में जो वो चाहते हैं मोदी जी अपने बातों में कहें। क्या इससे कार्यक्रम ज्यादा पार्टिसिपेटिव बन गया? नहीं, ऐसा कतई नहीं हुआ, क्योंकि ये लाइव इनपुट्स नहीं होते थे और हम जानते हैं कि स्पॉन्टेनिटी को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। मोदी ने कई स्मार्ट आइडियाज को प्रमोट किया, जैसे कि बेटी के साथ सेल्फी। लेकिन क्या इससे परिवारों में लड़कियों की स्थिति में सुधार हुआ? क्या महिला पहलवानों का रीसेंट विरोध और गवर्नमेंट रिस्पॉन्स डबल स्टैंडर्ड्स को नहीं दर्शाता है?
इस बात को हम आगे जारी रखेंगे और मैं मन की बात पर जयंत कुमार के साथ चर्चा करूंगा। ये जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, पीएचडी कर रहे हैं जयंत जी, और इन्होंने मन की बात पे अपना एमफिल किया है। एमफिल का जयंत जी का जो टाइटल था वो था broadcasting political messages in the age of media convergence, a case study of Mann ki Baat. Jayant ji, हमारे कार्यक्रम में आने का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका पीएचडी का टॉपिक एक तरह से मन की बात को और आगे ले जाता है। Rhetoric and its publics, some aspects and reception in India 1967 to 2017, जिसमें आपने तीन ऑपोजिशन के लीडर्स, मतलब जो उस समय ऑपोजिशन में रहे, doctor Ram Manohar Lohia, Communist Party of India के भूपेश गुप्त और लालू प्रसाद, और सरकार में रह के जिन लोगों के भाषाओं के, जिनके पॉलिटिकल रिटोरिक को आपने स्टडी कर रहे हैं, वो हैं इंदिरा गांधी, नरेंद्र मोदी और मधु दंडवते। मधु दंडवते जैसे मैं आपसे पूछ रहा था इसलिए क्योंकि वो अलग-अलग कालखंडों में सरकार में अलग-अलग भूमिका उन्होंने निभाई। तो सबसे पहले तो आपके इस काम पे जो पीएचडी का आपको हाल ही में मतलब बहुत ही कम वक्त बचा है, उसके लिए मतलब मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अपने टाइम फ्रेम के अनुसार आप सबमिट कर पाएंगे। अपने एमफिल के बारे में मेरे को संक्षेप में बताएं। आपने मन की बात को स्टडी किया था, शुरू के आपने कई सारे एपिसोड्स को किया था, तो आपके मोटे फाइंडिंग्स क्या थे?
दरअसल आपने जैसे बातचीत की शुरुआत में उसको जिस तरह से अ, सामने रखा कि मन की बात के उद्देश्य क्या थे प्रमुख।
जी। जी।
अ, एक तो बहुत दिलचस्पी लोगों की इसमें हो सकती है कि उन्होंने रेडियो जैसे माध्यम को क्यों चुना, जबकि आज जो ऑडियो विजुअल मीडियम है वो ज़्यादातर लोगों अ, के जीवन में शामिल है।
जी। हाँ, टेलीविज़न है, इंटरनेट है, मोबाइल पे सब लोग सुनते हैं।
अ, बहुत पहले मार्शल मैकलुहन ने एक बहुत प्रोफेटिक स्टेटमेंट दिया था कि radio is a hot medium, और फिर आगे उन्होंने इसको कहा कि अ, जो आपका ओरल और रिटन कंपोजिशन है अ, उसको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करता है रेडियो, बल्कि सेंस ऑफ हियरिंग जो है वो एक तरह से रीगेन किया है रेडियो के ज़रिए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
फोटोग्राफी में जो आपका ईयर है, जो आपकी आई है, उसके बीच भी संतुलन कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होता है और प्रिंटिंग में भी वही दशा है।
जी। हम्म।
लेकिन रेडियो बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपकी जो ग्रहणशीलता है उसको मैच करने का एक बहुत ही ज़बरदस्त नहीं है।
कोई और डिस्ट्रैक्शन नहीं है। हाँ।
और जिस तरह के व्यक्तित्व के स्वामी हैं नरेंद्र मोदी, उसमें अ, उनकी का उनके कामकाज की शैली से और उनके पूरे पर्सोना या उनके मानस को जब आप करीब से देखेंगे तो वो एकालाप में कहीं ज़्यादा यकीन रखते हैं।
हम्म। हम्म।
और इसलिए यह बहुत स्वाभाविक सा लगता है कि उन्होंने इस माध्यम का चयन बहुत कॉन्शसली सचेतन स्तर पर किया होगा।
क्या एक और कारण हो सकता है कि अभी भी हमारे देश में अलग अलग मीडियम हो गए, लेकिन इसलिए कि अभी भी उन्होंने अपने कई जगह बोला भी है, रेडियो अभी भी माना जाता है कि ये गरीब का मीडियम है।
जी। जी।
तो क्या अपने आप को आइडेंटिफाई करने के लिए गरीबों के साथ ये उन्होंने एक तरह से बेनोवलेंट किंग बन के वो नीचे उतरे क्या?
जी। नहीं, निश्चित रूप से ऐसा हो सकता है और उन जब से वो नेशनल politics में आए हैं और प्राइम मिनिस्टरशिप उन्होंने संभाली है, तब से वो अपने आप को जो एक अ, एक मॉडर्न डेमोक्रेटिक और प्रोग्रेसिव किस की शब्दावली है हमारे पास, उसके बजाय वो अपने इंस्पिरेशन को ड्रॉ करते हैं मिथोलॉजिकल टेक्स्ट से, रिलीजियस टेक्स्ट से, उन ट्रेडिशंस से, और इसीलिए वो अपने आप को प्रधान सेवक कहलाना ज़्यादा पसंद करते हैं और गरीबों के रहनुमा के रूप में।
जी। जी।
और यह भी एक प्रपोजिशन है उनका कि मैं अकेला आदमी भ्रष्टाचार से लड़ रहा हूँ इस देश में और बाकी सब हमारे खिलाफ गैंगअप हो गए हैं।
बाकी सब भ्रष्ट हैं।
तो वो एक तरह से जैसे यज्ञ में बाधा डालने के लिए तरह-तरह के जीव जंतु आ जाते थे, वैसे ही वो अपोजिशन के लीडर्स को पोर्ट्रे करते हैं।
तो ये सब बातें उनके मन की बात के प्रोग्राम्स में लगातार आपको रिफ्लेक्ट होती हुई दिखाई देती।
शुरू में जैसा आपने कहा, शुरू के एपिसोड में उन्होंने अपने आप को बचाया और एक संवेदना और चेतना के स्तर पर जो एक आदमी हो सकता है देश की अगुवाई करने वाला, उसी तरह से अपने आप को प्रोजेक्ट किया।
हम्म।
लेकिन हाईली पॉलिटिकल मैसेजिंग है मीडिया कन्वर्जेंस के दौर में मन की बात के ज़रिए, और मन की बात को वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं एक तरह के आइडियोलॉजिकल फाउंडेशन के रूप में।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
दूसरी जो दिलचस्प बात, दिलचस्प चीज़,
आइडियोलॉजिकल फाउंडेशन मतलब
मतलब जहाँ से उनकी वैचारिकी की निर्मित होती है और जहाँ से उनका वैचारिक प्रशिक्षण और उनकी दीक्षा हुई है, उसको कैसे प्रोजेक्ट कर सकते हैं हम अपने आर्टिकुलेशन के ज़रिए बहुत करीने और सलीके से। आपने देखा होगा कि आरएसएस के आदमी से जब आप बात करेंगे जो किसी संस्थान को हेड करते हैं, लोक व्यवहार में उनसे ज़्यादा कुशल आपको कम लोग दिखेंगे। मैं बीजेपी की बात नहीं कर रहा हूँ।
जी।
तो उसी तरह से अपने आप को, और जो चुना भी है निकल के आते हैं।
मोदी जी तो संघ से ही निकल के भारतीय जनता पार्टी में आए।
तो बेसिकली आज भी वो एक एक कुशल निपुण प्रचारक की भूमिका में ही होते हैं और इससे उनको कोई गुरेज नहीं है।
हम्म।
तो मन के बात के आरंभिक एपिसोड में ज़रूर थोड़ा सा आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा उस तरह से राजनीतिक बातें नहीं हो रही हैं, रोज़मर्रा की बातें हो रही हैं, बहुत सामान्य बातचीत, गुफ्तगू की शक्ल में।
लेकिन बाद बाद में
बाद में वो बहुत ज़्यादा इस रूप में बढ़ता हुआ दिखता है। और जो चयन भी है तारीख का, वह भी 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के दिन नहीं, रविवार का दिन है, लेकिन वो 3 अक्टूबर है।
जी। जी।
और उसी दिन आरएसएस के प्रमुख भी विजयादशमी का, जो कि एक शुरू से आता रहे, लेकिन पब्लिक ब्रॉडकास्टर को वो चुन रहे हैं।
जी।
रेडियो का मतलब ये नहीं, जो हाल
जी। 2014 में पहली बार मोहन भागवत जी का जो विजयदशमी का जो भाषण था वो दूरदर्शन पर लाइव टेलीकास्ट हुआ था।
लाइव पर आकाशवाणी पर सब जगह। तो आ, कहने का मेरा ये मतलब है कि जब आप गौर से देखेंगे मन की बात को, तो जो तीन चार काबिल गौर बात है वो ये है कि वो अपने आप को सेवियर ऑफ द नेशन के रूप में प्रोजेक्ट कर रहे हैं।
हम्म।
और अगर उनकी बात मान ली जाती है, जैसा मेरे गाइड ने एक आर्टिकल में लिखा राकेश बटवाल साहब ने, तो उससे देश का भला होगा, और अगर उसको खारिज कर दिया जाता है तो देश कोई बहुत नुकसान में चला जाएगा।
जी। हम्म।
तो ये जो उनका डिमिनर है और ये जो उनकी शैली है, उससे लगातार अपने आप को एक इनकारनेशन और मिरेकल वाले फॉर्म में, चमत्कार और अवतार वाले स्वरूप में वो अपने आप को परोस भी रहे होते हैं।
हम्म।
दूसरा टोन जब आप डोमिनेंट मैसेजेस का देखेंगे, जो आपने कहा स्वच्छता अभियान या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या इस तरह से कई
हम्म। जी। हम्म। कीवर्ड कीवर्ड एनालिसिस मन की बात की काफ़ी हुआ है तो उस पर हम लोग करेंगे तो बहुत लंबी चर्चा हो जाती है।
काफ़ी जी हाँ, तो लेकिन उसका स्वर जो है उन मैसेजेस का, वो कुल मिला के डिडक्टिक है, एक कहीं कहीं पेट्रोनाइजिंग है।
हाँ। हम्म।
और उपदेशक कोई बात कह के चला जाता है, उपदेशक के व्यक्तित्व में लोगों को बहुत दिलचस्पी नहीं होती है।
हम्म। जी।
उपदेशक का जो संदेश है उसको कोई सुने तो लाभान्वित हो ले, नहीं सुने तो कोई बात नहीं, लेकिन उपदेशक की निंदा नहीं की जानी चाहिए।
जी। जी।
ये इस तरह से भारतीय संस्कृति के साथ वो अपने आप को जोड़ के।
जी, बिल्कुल।
चौथी बात मैं ये कहूँ कि मीडिया, जो आपने भी कहा कि मीडिया को अवॉइड करते हैं, लेकिन लेजिटिमेसी नहीं किया, लेकिन मन की बात के रूप में वो एक लेजिटिमेशन, एक लेजिटिमेसी ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं कि भाई हम जी देश को तो हम संबोधित कर ही रहे हैं, तो अलग से क्या आपको हम एंटरटेन करें।
जी, बिल्कुल। नौ साल में एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई। मन की बात, मन की बात, एड्रेस टू नेशन, रोज भाषण देते हैं। हाँ। जी।
और आखिरी बात यह कि वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के हेड के रूप में अपने आप को ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं।
मन की बात द्वारा प्रोजेक्ट होते हैं।
आप देख लें, शुरू के 29 एपिसोड में तो हमने ये पाया कि इसी तरह का उनका आ, उ, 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 उनकी एक कोशिश रहती है।
जी। जी।
और वो अक्सर कहते भी हैं कि पार्लियामेंट में जो है आ, काम नहीं करने दिया जाता है, लोग उसमें जो है इतना गतिरोध होता है, जबकि ये पहली बार हाल के दिनों में आपने देखा कि हाँ, ट्रेजरी बेंच की तरफ से इस तरह का कोलाहल और शोर शराबा हमको देखने को मिलता है।
बाधाएँ। कि सरकार के बेंच से ट्रेजरी
तो नेशनल कल्चर के बजाय एक कल्चर ऑफ एक्सक्लूसिव नेशनलिज्म हमको दिखाई पड़ता है उनके मन की बात में।
हम्म। जी।
इसलिए आर्म्ड फोर्सेस इस तरह के लोगों को ज़्यादातर वो अपनी बातचीत में ले आते हैं।
मतलब ऐसे टॉपिक्स जिनके बारे में कोई प्रोटेस्ट या ऑब्जेक्ट नहीं कर सकता, उनका करते हैं और लेकिन वो हक ले लेते हैं हम अपने ऊपर कि अकेला मैं ही लेजिटिमेट पर्सनालिटी हूँ जो इन सब चीज़ों पे बात कर सकता हूँ।
नहीं करे, नहीं करे। जी। जी, जी।
आखिरी सवाल आपसे, अब आप पीएचडी सबमिट करने की स्थिति में हैं, आपने अपने रिसर्च का दायरा को बढ़ाया है, पॉलिटिकल रिटोरिक में गए हैं और कंपेयर भी किए हैं। ज़्यादा वक्त नहीं है इसलिए मैं बोलूँगा, चूंकि इंदिरा गांधी को एक तरह से एक सीड कहा जाता है जिसका फुल ब्लोन फॉर्म हम नरेंद्र मोदी के रूप में देख रहे हैं। रेटोरिक इंदिरा गांधी के वक्त में और अब के नरेंद्र मोदी के वक्त में रेटोरिक प्रधानमंत्री के दफ्तर से, प्रधानमंत्री के मुंह से क्या सबसे बड़ी बदलाव क्या दिखाई देता है आपको?
दो बातें।
जी।
इंदिरा जी ने भी कुछ बिग अनाउंसमेंट्स किए थे, जिसको पॉपुलरली 666 कहा जाता है।
बिल्कुल। हम्म।
6 जून 1966 को उन्होंने डिवैल्यूएशन ऑफ रूपी किया, डॉलर का वैल्यू बढ़ गया, रुपये की कीमत गिर गई।
जी। जी।
लेकिन उन्होंने इसको देश की अर्थव्यवस्था को संतुलित करने के लिए, उसको पटरी पर लाने के लिए उठाया गया कदम बताया।
जी।
उन्होंने भी देश को संबोधित किया।
हाँ।
दूसरी बार उन्होंने 69 में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, तब भी देश को एड्रेस किया।
बैंक नेशनलाइजेशन।
लेकिन कभी भी उन्होंने इन स्टेप्स को करप्शन पर सर्जिकल स्ट्राइक के रूप में नहीं बताया।
जी।
मतलब बेतुकी बातें हैं, कोई कोहेरेंसी नहीं है, कोई कोई लेना देना नहीं है। करप माने करप्शन का या सॉरी टेररिज्म का टेररिज्म का क्या लेना देना है इन स्टेप से, लेकिन उन्होंने किया।
डिमोनेटाइजेशन से कोई लेना देना नहीं था, तो उन्होंने किया।
तो ये एक अलग किस्म का रेटरिक आपको ये दिखाई पड़ता है, जिसको अगर मैं आप इजाज़त दें तो मैं कहूँ बहुत छिछले और उथले किस्म का, क्योंकि इस देश में पब्लिक स्पीकिंग का एक ट्रेडिशन है, रेटरिकल ट्रेडिशन ऑफ इंडिया को आप देखेंगे सिंस विवेकानंदा टिल डेट, वो भी तो ये एक मुझे गिरावट दिखाई पड़ती है।
एक तो मेजर ये, हाँ। जी। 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 बिल्कुल। जी।
लेकिन वो अपने आप को स्टेट्समैन के रूप में भी प्रोजेक्ट करने से नहीं चूकते हैं जहां आवश्यकता पड़ती है।
जी।
अलग-अलग एज ग्रुप को, कभी बच्चों को संबोधित कर दिया, कभी एग्जाम वॉरियर्स किस्म की कोई बात कर दी।
हम्म, किताब नाम की लिख दी, हाँ।
जी। दूसरी जो बात हमने देखी कि इंदिरा जी 24 घंटे टीवी में नहीं घुसी हुई रहती थी और
लोग कहेंगे कि उस समय टीवी बहुत इन-, कम था, लेकिन रेडियो में नहीं घुसती थी, रेडियो में नहीं, जो बाकी जो प्रचार के जो माध्यम थे।
नहीं था, लेकिन बाकी माध्यम थे, संचार के माध्यम थे, नहीं। हाँ, तो कुल मिला के इनका ये है 60 इयर्स का जो रेटरिक है, 60 साल कुछ नहीं हुआ अपने प्रीडिसेसर्स के बारे में इस तरह की बातें करना।
हाँ। जी। हम्म।
तो मुझे लगता है कि देश के स्तर पर उसके स्वाभिमान, उसकी अखंडता और एकता के लिए बाकी लोगों ने जिस तरह से लोगों को संबोधित किया और जोड़ने की कोशिश की और कभी भी एक पीस लविंग कंट्री के रूप में और इसके नेताओं के द्वारा वॉर को ग्लोरीफाई नहीं किया गया, चाहे वो 65 हो, चाहे 71
जी। 1971 के बावजूद इंदिरा गांधी ने कभी ग्लोरीफाई नहीं किया।
नहीं कहा, ये कहा कि भाई हम हमारा पाकिस्तान के के प्रति विद्वेष का प्रतिफल नहीं है ये वॉर, बल्कि
सर्जिकल स्ट्राइक्स और बालाकोट के बाद जिस तरह से पब्लिसिटी मोदी जी के पीरियड में हुआ, उस तरह का कोई पब्लिसिटी 1971 जिसका स्केल बहुत ज़्यादा व्यापक था, उसका नहीं किया गया था।
जी। कभी भी इस तरह से किसी बहुत निजी हित में या पार्टी हित में इस्तेमाल नहीं किया।
जी।
और एक और बात जो वो एक स्पेशल एपिसोड ब्रॉडकास्ट हुआ था 2015 में, जिसमें वो बराक ओबामा के साथ कह रहे हैं।
जी। जी। जी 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 हाँ।
बराक ओबामा ने एक बहुत अंडरलाइन करने वाली बात कही कि गांधी सिर्फ भारत के स्वाधीनता संग्राम को लीड नहीं कर रहे थे, बल्कि उनका असर यूएस के जो civil
जी। civil civil rights movement था, उसमें भी था।
मेंट था उस पर भी था और लोगों लोगों को उन्होंने प्रेरित किया। और ये क, अपने आप को जहाँ मौका मिलता है
अपने आप को भी विश्व गुरु बोलते हैं उसी तरह से।
और दूसरा कि गांधी और पटेल की धरती से आने वाले एक भारत माता की संतान के रूप में खुद को प्रोजेक्ट करते हैं।
जी।
तो जो आपने कहा कि सब्सटीट्यूट नहीं हो सकता है अ, अ, एक तरह से इन पर्सन जो हम वार्तालाप करते हैं, लोकतंत्र आखिरकार संवाद का ही नाम है, सहमति का, सर्वसम्मति बनाने की कोशिश, it's all about persuasion.
जी जी। Right.
तो आ, लेकिन उनकी ओर से आ, हमेशा यह दिखाई पड़ता है कि हम कहीं भी जाएं तो हमारा अपीयरेंस जो है वो स्पेक्टिकल के रूप में कहीं ये, ये रहे।
नहीं, अब आप देखिए कि मतलब हम देख ही रहे हैं कि हंड्रेड एपिसोड पे जिस तरह से सेलिब्रेशन हो रहा है, उससे it is all about one individual, one person achievement, जिसके लिए पूरी सरकार, उसके सारे डिपार्टमेंट्स उसको पब्लिसाइज करने में जुट जाते हैं।
जी। जी, लेकिन इसका नुकसान यह हुआ है पब्लिक लाइफ में, जो लोग भी राजनीति में हैं और जो लोग भी इस देश की के संसदीय लोकतंत्र और उसकी गरिमा, मर्यादा या उस एक एक तरह से उसके अनुरूप आचरण करने वाले लोग रहे हैं, सिंगल लीडर प्रोजेक्शन हमेशा फांसीवाद की आमद की एक घंटी है।
जी। जी। जी बताएं। हम्म। जी।
और आप देख रहे हैं कि लगभग हर पार्टी और पार्टी प्रेसिडेंट एक दूसरे के सिनोनिम हो गए हैं।
जी।
पार्लियामेंट्री बोर्ड का कोई बहुत मतलब नहीं रह गया है। तो ये जो एक नुकसान है और लोग चाहे अनचाहे सेकुलरिज्म पर बात करने से कहीं हिचकते हैं, तो वो इस बात को भी कहीं ना कहीं खिल्ली उड़ाते हुए कुछ एपिसोड में देखते हैं।
जी।
और जो आइन ने आपको ड्यूटी डिस्चार्ज करने की एक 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 तरह से आपको दायित्व दिया है, एक एपिसोड में वो ये कह रहे हैं कि धर्म की आड़ में कोई हिंसा फैलाएगा तो उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
जी। जी।
तो बहुत इनडायरेक्टली भी कई बातें कहा जाते हैं।
तो आपने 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 मतलब एक तरह से खतरे की घंटी बजाई है। वो आम लोगों को तय करना है कि कितना खतरा है, कितना महसूस करते हैं। जयंत जी, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद। तो ये थी हमारी आज की बात मोदी जी के मन की बात के हंड्रेड एपिसोड के सेलिब्रेशन के ऊपर। ये तय हो चुका है कि मोदी जब तक प्रधानमंत्री रहेंगे, मन की बात का कार्यक्रम जो है ये चलता रहेगा। आपको तय करना है कि आपको उस प्रोग्राम में, उनकी बातों में कितना कुछ मानना है, कितना कुछ दरकिनार करना है। नमस्कार।